दूसरी पारी में बिना खाता खोले क्लीन बोल्ड भारतीय कप्तान Rohit तो Dressing room में मच गया बवाल। गुस्से में gautam gambhir ने Rohit पर ही भड़ास निकालते हुए कर दी ऐसे घटिया हरकत, भारतीय Dressing room को बना दिया जंग का अखाड़ा। तो आखिर क्या है यह पूरा मामला, कैसे Rohit का शून्य पर OUT होना भारतीय टीम में फूट की वजह बन गया। Rohit और Gambhir के बीच हुई वह तगड़ी जंग, उसे तगड़े ड्रामे का पूरा वीडियो हम दिखाएंगे जो Dressing room में हुआ। लेकिन उससे पहले यदि आपको अभी भी लगता है कि टीम इंडिया दूसरा टेस्ट मैच जीतेगी तो हमारी इस वीडियो को दिल से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, पुणे के मैदान पर न्यूजीलैंड के घमंड को चकनाचूर करते हुए हमारे गेंदबाजों ने तो कमाल का काम किया। जहां पहले बल्लेबाजी करने उतरी न्यूजीलैंड की cricket टीम पर उनका फैसला भारी पड़ा और वॉशिंगटन सुंदर के साथ मिलकर अश्विन ने अपनी आग उगलती हुई गेंदबाजी से ऐसा सितम ढाया कि पूरी की पूरी न्यूजीलैंड को दो सौ उनसठ रनों पर समेटकर उन्हें उनकी औकात दिखा दी। जहां सुंदर ने तो एक साथ सात विकेट लेकर इतिहास के पन्नों में अपना नाम सुनहरे अक्षरों में लिखवाया, वहीं अश्विन को भी तीन सफलताएं हासिल हुईं। अब इतनी जल्दी न्यूजीलैंड ऑल OUT हो गई तो करोड़ों भारतीय फैंस उम्मीद कर रहे थे कि अब भारतीय बल्लेबाजों का तूफान देखने को मिलेगा। Rohit और यशस्वी अपनी टीम को तूफानी शुरुआत दिलाने के लिए मैदान में भी आए थे, लेकिन दोस्तों कुछ ऐसा हो जाएगा यह कोई सपने में भी नहीं सोच सकता था। जी हां, तीसरा ओवर लेकर आए टिम साउदी ने अपनी अंतिम गेंद पर Rohit Sharma को सीधा क्लीन बोल्ड ही कर दिया। जी हां, सऊदी की गेंद तो Rohit के पल्ले ही नहीं पड़ी और भारत का यह दिग्गज बिना खाता खोले ही पवेलियन चल दिया, जिनके विकेट के बाद तो पूरा स्टेडियम मायूस और उदास था। हजारों फैंस जो मैच देखने आए थे उनका दिल टूट गया था, लेकिन सबसे ज्यादा गुस्से में तो gautam gambhir नजर आ रहे थे। जी हां दोस्तों, जैसे ही उदास मन से Rohit Sharma पवेलियन लौटे तो वैसे भी वह काफी फ्रस्ट्रेट खुद से भी नजर आ रहे थे, लेकिन तभी गुस्से में Gambhir उनके पास जाते हैं और कुछ बदतमीजी भरी बात कह देते हैं। बस यहीं पर मामला बिगड़ जाता है। Rohit उनसे जल्दी OUT होने की माफी मांगते हैं, लेकिन Gambhir का गुस्सा तो आप जानते ही हैं, वह तो बुरी तरीके से भड़क गए थे और Rohit को जमकर खरी खोटी सुना रहे थे कोचिंग के नाम पर। बस क्या था, ज्यादा देर तक Rohit Sharma भी उनकी बकवास सुन नहीं पाए और फिर दोनों दिग्गज सितारों के बीच तीखी तगड़ी बहस देखने को मिल गई। जी हां, खबरें तो यह तक कह रही है कि दोनों के बीच मामला हद से ज्यादा बढ़ गया था। बीच बचाव में साथी खिलाड़ियों को भी आना पड़ा था, तब जाकर दोनों अलग-अलग हुए थे।
जहां पहली बार देखा गया कि Rohit और Gambhir आपस में लड़ते हुए नजर आए और जितना गंभीर यह मामला था उस हिसाब से तो लग रहा है कि टीम इंडिया में फूट पड़ चुकी है। आखिर हो भी क्यों ना, Gambhir भी अपनी जगह सही थे। Rohit एक बार फिर जल्दी OUT हुए तो वही Rohit भी अपनी बेइज्जती सह नहीं पाए और छोटी सी चिंगारी इतनी बड़ी आग का रूप ले गई। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि इसमें गलती किसकी थी? अपनी राय नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसी ही नई नई और धमाकेदार खबरें सबसे पहले जानने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।
दोस्तों, सरफराज खान के कहने पर कप्तान Rohit ने मजबूरी में लिया ऐसा रिव्यू जिसने तो Rohit को धोनी बनाकर रख दिया और फिर मैदान में कुछ ऐसा हुआ देखकर एम्पायर क्या न्यूजीलैंड के खिलाड़ी, उनके फैंस और करोड़ों हिंदुस्तानी फैंस की भी आंखें फटी की फटी रह गईं। तो आखिरकार कैसे सरफराज ने Rohit को बना दिया धोनी? आखिर क्या था वो मोमेंट जब Rohit के एक फैसले ने पूरे मैच का पासा ही पलट कर रख दिया? उस मैच टर्निंग मोमेंट का पूरा वीडियो तो हम आपको दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले Rohit और धोनी के पसंदीदा कप्तान आपका कौन है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, एक शून्य से सीरीज में आगे चल रही न्यूजीलैंड की cricket team Pune cricket stadium में भी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ टीम इंडिया को धूल चटाने के लिए आई थी। यहां तक कि टॉस भी उनके हक में रहा। उन्होंने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया। हालांकि इस बार बारी थी भारतीय गेंदबाजों के जलवा दिखाने की। अश्विन ने जहां लेथम को आउट कर उन्हें पहला झटका दिया, तो वहीं कानवे और बिल यंग के बीच अच्छी पार्टनरशिप बनने लगी थी। उन दोनों ने मैच को न्यूजीलैंड की तरफ मोड़ लिया था, लेकिन तभी एक ऐसा मोमेंट आता है जिसने पूरे मैच को दिशा दशा से ही पलट कर रख दिया था। जी हाँ दोस्तों, वो मोमेंट था पारी के चौबीसवें ओवर का। गेंदबाजी कर रहे थे अश्विन, उनके ओवर की आखिरी गेंद पर बिल यंग चकमा खा जाते हैं। गेंद उनके पीछे से सीधा विकेटकीपर RishabhPant के दस्तानों में जाती है और विकेट के लिए पंत से लेकर सरफराज खान और Rohit Sharma ने जोरदार अपील की, क्योंकि उन्हें लगा था कि गेंद पर बल्लेबाज का एज लगा है। हालांकि एम्पायर ने बैट्समैन को OUT नहीं दिया, जिसके बाद सभी निराश हो गए। यहाँ तक कि Rohit और पंत भी रिव्यू नहीं लेना चाहते थे, उन्हें भी कोई कॉन्फिडेंस नहीं था, लेकिन सरफराज तो मानो खुशी के मारे उछल रहे थे। उन्होंने जबरदस्ती Rohit Sharma को मनाना शुरू किया और फिर अंत में Rohit Sharma को भी सरफराज की बात माननी पड़ी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रहे थे। हालांकि जब Rohit ने इस पर रिव्यू लिया तब जो हुआ वो तो सब देखकर सभी की आंखें फटी की फटी रह गई। जी हाँ, थर्ड एम्पायर ने जब चेक किया तो पता चला कि गेंद सच में बिल यंग के बल्ले का किनारा लेकर पंत के दस्ताने में गई थी, यानी कि सरफराज खान सही थे। बाद में थर्ड अंपायर ने इस बल्लेबाज को OUT कर दिया और जैसे ही फैसला निकलकर सामने आया, Rohit, अश्विन, पंत सब ने सरफराज को खूब शाबाशी दी, उन्हें बधाई दी और उन्हें thank you भी बोला। पूरा स्टेडियम खुशी से झूम उठा। आखिर हो भी क्यों ना, उन्हीं की वजह से टीम इंडिया को इतनी बड़ी सफलता हासिल हुई थी और Rohit Sharma धोनी बन गए, क्योंकि धोनी भी इसी तरीके से रिव्यू लेकर मैच पलट देते थे जैसे आज Rohit ने किया था। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है कि इस विकेट का क्रेडिट किसे मिलना चाहिए? अपनी राय हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।